नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Auto Infinity पर। दोस्तों, बढ़ते ऑटोमोबाइल मार्केट के साथ इंडियन मार्केट में सेडान सेगमेंट की डिमांड भी बढ़ रही है और आज हम बात करने वाले हैं Honda Civic के इलेवेंथ जनरेशन मॉडल की, जो 2022 में लॉन्च होने वाला है। दोस्तों, एक बार बिना इस कार के फीचर्स की बात किए आप इसके आउटर पे नज़र डालिए, आपको काफ़ी शानदार एंड मस्कुलर आउटर दिया गया है जो काफ़ी अग्रेसिव लुक देता है। ये आपको फुल्ली स्पोर्ट्स कार वाली वाइब देने वाली है। बात करें कंपटीशन की तो ये कार कम्पीट करने वाली है Hyundai Elantra को, Volkswagen Jetta को एंड Toyota Corolla को। दोस्तों, अगर न्यू जनरेशन Civic को प्रीवियस जनरेशन Civic से कंपेयर किया जाए तो इंजन परफॉर्मेंस भी काफ़ी इनहेंस किया गया है। आपको जहां 2021 की Civic में 2 लीटर इंजन मिलता है 4 सिलेंडर्स के साथ, जो 158 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है, वहीं आपको 2022 की Civic में 1.5 लीटर टर्बो चार्ज इंजन मिलने वाला है जो 180 bhp की हाई पावर प्रोड्यूस करेगा। लेकिन दोस्तों, 2022 की Civic से मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन कट आउट कर दिया गया है, अब ये ओनली ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में मिलने वाली है। और इस कार को एज एन स्पीड टेस्ट किया गया तो अराउंड 7.5 सेकंड्स में ही ये 96 किलोमीटर पर हार तक की स्पीड पकड़ लेती है। दोस्तों, पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दामों को देख EPA का मानना है कि Civic का mid range variant XE variant सबसे ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट वेरिएंट रहने वाला है। दोस्तों, बात करें लेंथ एंड हाइट की तो 4.6 मीटर की लेंथ एंड 1.3 मीटर की हाइट लेकर ये कार मार्केट में लॉन्च होने वाली है। कार के फ्रंट में आपको black shaded headlamps, LED DRL के साथ क्यूब शेप फॉग लैम्प्स जो काफ़ी अट्रैक्टिव एंड यूनिक लुक देते हैं। बात करें interior की तो कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आपको देखने को मिलने वाला है। डैशबोर्ड का फ्रंट हनी कोम पैटर्न पे बेस्ड है जो एसी वेंट्स को फुल्ली हाइड कर लेता है एंड ये चीज़ इस कार को अपने आप में खास बना देती है। एंड आपको 10.2 इंचेस की डिस्प्ले एंड 7 इंचेस की infotainment screen and wireless smartphone charger जैसे और भी फीचर्स मिलने वाले हैं। तो अगर ओवरऑल कार के interior को देखा जाए तो आपको काफ़ी क्लासी interior दिया गया है। सेफ्टी रिगार्डिंग आपको standard automated emergency braking system and standard adaptive cruise control मिलने वाला है। कार की वारंटी एंड मेंटेनेंस कवरेज को देखें तो कंपनी 1 लाख किलोमीटर और 3 इयर्स तक की वारंटी देने वाली है। बात करें प्राइस की तो इसकी एस्टिमेटेड प्राइस 16.5 लाख रुपए से शुरू होगी। तो अगर ओवरऑल कार के interior एंड आउटर लुक्स को देखें तो ये प्राइस काफ़ी वर्थ रखने वाली प्राइस बनने वाली है। तो अगर आप एक fully luxury and sports car लेने का मन बना रहे हैं तो आप इस शानदार सेडान का वेट ज़रूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो और ऐसे ही क्विक रिव्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।